यूक्रेन को घुटनों पर लाने के लिए रूस ने शुरू किए स्ट्रैटेजिक हमले। यूक्रेन पर रूस दे चुका है परमाणु हमले की धमकी। यूट्यूब पर एक वीडियो साझा कर जेलेंस्की के सलाहकार ओलेक्सी एरेस्टोविच ने बताया कि रूस ने एक छोटा सामरिक लाभ हासिल कर लिया है। ओलेक्सी एरेस्टोविच ने वीडियो में कहा कि रूस अब आक्रामक युद्ध लड़ने के बजाय स्ट्रैटेजिक डिफेंस की मुद्रा में आ गया है। रूस महत्वपूर्ण पूर्वी डोनेट्स्क औद्योगिक क्षेत्र में यूक्रेन की आक्रामक क्षमता को कमजोर करने के प्रयास में स्ट्रैटेजिक हमले कर रहा है। उन्होंने आगे कहा कि रूस के ऐसा करने से हम ऐसी स्थिति में पहुंच जाएंगे जहां से हम अपने क्षेत्रों को रूसी सेना से मुक्त नहीं करा पाएंगे और हमें बातचीत के लिए तैयार होना पड़ेगा। आपको बता दें कि यूक्रेन आक्रामक रुख अपनाते हुए अपने दक्षिणी शहर खेरसॉन पर फिर से कब्जा करना चाहता है, जो पिछले दिनों रूस के कब्जे में चला गया था। राष्ट्रपति जेलेंस्की के एक वरिष्ठ सलाहकार एरेस्टोविच के अनुसार रूस अब अपनी रणनीतियों में बदलाव कर रहा है। एरेस्टोविच ने बताया कि रूसी सेना यूक्रेन के तीन दक्षिणी क्षेत्रों में सैनिकों की बड़े पैमाने पर तैनाती कर रही है। यूक्रेनी सेना ने रूस को रोकने के लिए खेरसॉन स्थित निप्रो नदी पर बने एक महत्वपूर्ण पुल को उड़ा दिया था। हालांकि रूसी सेना का कहना है कि वे पोंटून पुलों और नावों की मदद से नदी को पार कर लेंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, Delhi Samachar.